डिवैल्यूएशन नामक ये जो दानव है, ये क्रेडिट कार्ड्स का पीछा नहीं छोड़ रहा, क्योंकि अगला हमला हुआ है SBI bank simply click credit card पे। सिंपली क्लिक क्रेडिट कार्ड से जब आप ऑनलाइन स्पेंड्स करते हैं तो इस पे मिल जाता था आपको अच्छा खासा reward, but this card is not that beneficial anymore which it use to be, क्योंकि जब आप अपने क्रेडिट कार्ड से कोई स्पेंड करते थे तो उस पर आपको टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स जो पार्टनर मर्चेंट्स थे उन पे मिलते थे, फाइव एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स आपके ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस पे and one X reward points मिलते थे आपको अदर ट्रांजैक्शंस पे। एंड इन पॉइंट्स को रिडीम करने का सबसे बेस्ट तरीका जिसमें आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिलता था वो था जब आप अपने इन पॉइंट्स को रिडीम करते थे Amazon voucher के अगेंस्ट। आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ का Amazon voucher लेने के लिए सिर्फ दो हज़ार जो रिवॉर्ड पॉइंट्स होते थे उनको रिडीम करना होता था एंड इसके लिए आपको कोई रिडीम फ़ी भी नहीं देना होता था, यानी कि आपको हर पॉइंट पे पच्चीस पैसे की वैल्यू बैक मिल जाता था। पर अब ऐसा नहीं है, क्योंकि जब आप अपने जो आपने रिवॉर्ड पॉइंट्स अर्न करके रखे हुए हैं, जब उनको रिडीम करके आप फाइव हंड्रेड रुपीज़ का Amazon voucher वहाँ पे रिडीम करने की कोशिश करेंगे तो अब आपको पहले से पाँच सौ रिवॉर्ड पॉइंट्स एक्स्ट्रा रिडीम करने पड़ेंगे, यानी कि पाँच सौ रुपये का Amazon voucher लेने के लिए अब आपको टोटल ढाई हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स आपको स्पेंड करने होंगे। यानी कि इस हिसाब से जो आपको पहले एक पॉइंट पे वैल्यू बैक ट्वेंटी फाइव पैसा का मिल रहा था, अब वो स्ट्रेट ट्वेंटी पैसा का हो गया है अगेंस्ट Amazon vouchers. तो इस हिसाब से जब आप extra five hundred reward points redeem करेंगे Amazon voucher के लिए तो आपको पूरा एक सौ पच्चीस रुपये का अब नुकसान होने वाला है, क्योंकि पाँच सौ रिवॉर्ड पॉइंट्स जो हैं पच्चीस पैसे के हिसाब से एक सौ पच्चीस रुपये की वैल्यू के होते थे। तो ये सबसे बड़ा नुकसान हुआ है, क्योंकि जो अच्छा वैल्यू बैक आपको मिलता था, जो आपका सिंपली क्लिक क्रेडिट कार्ड था, अब वो नहीं मिलेगा। इसका जो रिवॉर्ड सिस्टम है उसके स्ट्रक्चर में कोई चेंज नहीं हुआ है। पार्टनर मर्चेंट्स पे अभी भी टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे, ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस पे फाइव एक्स मिलेंगे एंड अदर ट्रांजैक्शंस पे वन एक्स मिलेगा। और बाकी अदर कैटेगरीज पे जो आप स्पेंड करेंगे उन पे जो रिवॉर्ड पॉइंट्स अर्न किए हैं उनको जब रिडीम करते हैं आप अदर वाउचर्स परचेज करने के लिए, जैसे कि बुक माई शो, यहाँ पे अब भी आपको टू थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट्स में फाइव हंड्रेड रुपीज़ का बुक माई शो का वाउचर मिलेगा। बट इन जो वाउचर्स थे इनमें बहुत ही कम लोग रिडीम करते हैं अपने पॉइंट्स को। सबसे कन्वीनियंट तरीका होता था कि आप अपने Amazon voucher में उसको कन्वर्ट करते थे तो आपको 2000 रिवॉर्ड पॉइंट्स पे पाँच सौ रुपये का Amazon voucher मिल जाता था। तो ये जो एक सौ पच्चीस रुपये का नुकसान हो रहा है ये सच में ड्रास्टिक है। यहाँ पे अब आपको ज़्यादा सेविंग देखने के लिए नहीं मिलेगी, बट अगर आप अपने हर ऑनलाइन ट्रांजैक्शन पे फाइव परसेंट का कैशबैक अर्न करना चाहते हैं और अदर ट्रांजैक्शन पे वन परसेंट का कैशबैक अर्न करना चाहते हैं तो we still have a good option with S B I cards, that is cashback S B I credit card. इस क्रेडिट कार्ड पे आपको हर महीने पाँच हज़ार रुपये तक का कैशबैक अर्न करने का चांस मिलता है इफ़ यू स्पेंड ऑनलाइन. तो यानी कि फाइव परसेंट के वैल्यू बैक से आप मैक्सिमम हर महीने पाँच हज़ार रुपये के जो सेविंग अपने कार्ड से कर सकते हैं। अगर आप S B I cashback card apply करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से कर सकते हैं। आपका क्या मानना है इस न्यूज़ के बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपके जो स्पेंडिंग बिहेवियर है उस पर किस तरीके का इम्पैक्ट इस डिवैल्यूएशन का पड़ने वाला है। आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपके फ़ायदेमंद रही होगी। If yes, channel को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.